How to fix Windows 11 earphone not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे ईयरफोन नॉट वर्किंग प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर बेसिकली होता क्या है, आपको ईयरफोन जो है उसको चेक करना होता है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे केसेस में मैंने देखा है कि वो जो है ईयरफोन को अच्छे तरीके से चेक नहीं करते और इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा क्या है, जब आप प्लग कर रहे हैं ईयरफोन को, तब दोस्तों आपको कहाँ पे सही जगह पर प्लग करना है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। और पीसी के अंदर पे आप क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं, कैसे सॉल्व होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर <clears throat> अगर आप मोबाइल ईयरफोन को यूज़ करना चाहते हैं पीसी के अंदर पे, तो आपको दोस्तों फ्रंट साइड पे नहीं बैक साइड में प्लग करना होता है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे जो पीसी है उसके अंदर पे सपोर्ट नहीं करते हैं फ्रंट साइड में, किसी किसी में सपोर्ट कर जाते हैं, लेकिन बहुत सारे जो मैंने पीसी यूज़ करके देखा है, बहुत सारे मैंने जो यूज़ किया हुआ है उसमें मैंने जब प्लग किया अपना मोबाइल के ईयरफोन तो बिल्कुल काम नहीं करते, ठीक है। फ्रंट साइड का जो प्लग होते हैं वो काम नहीं करते, तो बैक साइड में अगर हम प्लग करते हैं तो काम कर जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सावधानी के साथ आप प्लग कीजिए, क्योंकि अगर आपने आर्थिंग वगैरह नहीं दिया है तो शॉर्ट वगैरह हो सकते हैं। तो बैक साइड में प्लग कीजिए, प्लग करने के बाद आप सुन के देखिए, यूट्यूब चालू कीजिए, ठीक है, तो साउंड आपको आ जाएगा। और मेक श्योर कि आपका ईयरफोन पे कोई डैमेज ना हो, ठीक है। सबसे पहले चीज़ ये आप कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है <clears throat> एक ड्राइवर, ठीक है। अगर ईयरफोन से आप जो है, मान लीजिए आप हेडफोन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, हेडफोन यूज़ कर रहे हैं गेमिंग के लिए, तो उसमें अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो हेडफोन के अंदर पे दोस्तों तीन प्लग्स होते हैं, एक यूएसबी टाइप, दूसरा एक ऑडियो के लिए, एक माइक्रोफोन के लिए जैक होते हैं, ठीक है। तो उनको आपको सही जगह पर प्लेस करना है। रेड रेड वाला जो ऑप्शन है उसको रेड में प्लग करना है माइक पे, और ग्रीन को जो है वॉइस पे आपको करना है, और प्लग जो है यूएसबी जो होते हैं वो लाइट के लिए होते हैं, ठीक है। तो आप <clears throat> प्लग कर लीजिए। प्लग करने के बाद दोस्तों आपको आसानी से साउंड आ जाएगा। लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम आते है फिर भी, तो ऑडियो ड्राइवर जो है दोस्तों यहाँ पर आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, जो कि रियल टेक का होगा, ठीक है। अगर आपने एक भी ऑडियो ड्राइवर डाउनलोड नहीं किया है तो मैं आपको एक बेस्ट सजेस्ट कर दे रहा हूँ, आप रियल टेक का ये जो ऑडियो ड्राइवर है उसको डाउनलोड कीजिए। Two hundred fifty eight M B है, ठीक है, ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पर है दोस्तों <clears throat> बिट्स, आप चेक कर सकते हैं कंप्यूटर के अंदर पे बिट्स, ठीक है। बिट्स यहाँ पे मेरा जो है कंप्यूटर 64 का है और आपका कौन सा बिट्स होगा वो आप चेक कर लीजिएगा। बिट्स चेक करना चाहते हैं तो आप पीसी पे राइट क्लिक करें, प्रॉपर्टीज़ में जाए। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके बिट्स कितना है। तो इस तरीके से आपको डाउनलोड करना है एक ड्राइवर। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या-क्या करना है, आपको जाना है डिवाइस मैनेजर पे, ठीक है। यहाँ पर हम कुछ सेटिंग्स करेंगे ऑडियो के रिलेटेड। तो यहाँ पर हमारा जो डिवाइस मैनेजर है वो ओपन हो चुका है। एंड देन यहाँ पे मिलेगा आपको sound and video sound and video game controllers. यहाँ पे राइट क्लिक कर देना है, प्रॉपर्टीज़ में जाना है, तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आपका ड्राइवर अपडेट नहीं है तो यहाँ से ड्राइवर को अपडेट वगैरह कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर पे, ठीक है, C okay not command prompt, आपको जाना है कंट्रोल पैनल पर। यहाँ पर आपको मिलेगा hardware and sound, sound option पे जाए। उसके बाद में दोस्तों आपका जो यहाँ पर रिकॉर्डिंग ऑप्शन है उसमें जाके माइक्रोफोन को चेक कीजिए यहाँ पर, ठीक है। माइक्रोफोन का जो यहाँ पे प्रॉपर्टीज है आप उसको चेक कर लीजिए। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप जो है माइक्रोफोन को सेट कर लीजिएगा। प्रॉपर्टीज़ में जाके आप रियलटेक का जो यहाँ पे ऑडियो ड्राइवर लिया है उसको सेट कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे ये सेटिंग जो है इसको सेट करना होगा, listen to this device, continue running with on a battery power, और इस तरीके से आपको सेट करना है। साउंड्स हो गया, यहाँ पे साउंड का ऑप्शन है, प्ले विंडोज स्टार्टअप साउंड, ये तो दोस्तों ऑलरेडी सेट रहते हैं। विंडोज़ डिफ़ॉल्ट कम्युनिकेशंस, ओके, यहाँ पर कुछ सेटिंग्स आपको नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा स्पीकर्स, ठीक है, स्पीकर्स की भी आप प्रॉपर्टीज चेक कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, सीडी ऑडियो, माइक्रोफोन ऑडियो, जितना आप यहाँ पे लगाना चाहते हैं। Realtek S D audio driver आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। इन्हेंसमेंट का ऑप्शन है, यहाँ पर आप डिसेबल ऑल साउंड कर सकते हैं, साथ ही साथ में आपका जो है यहाँ पर सेट कर सकते हैं जैसे कि नॉइस कैंसलेशंस, ठीक है।
सो, इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे सेट कर लीजिएगा अपना साउंड को और कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं बस, ठीक है। एंड देन ओके करके अप्लाई कर दीजिए। So this is how you can solve your problem, ठीक है। सो, इस तरीके से आप फिक्स कर सकते हैं। एंड दोस्तों मेक श्योर कि आपका सॉफ्टवेयर अपडेट रहे, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट वर्जन का होना चाहिए। अगर आपकी पीसी का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो अपडेट कर लीजिए एंड एंड सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। तो इस तरीके से आपका जो हेडफोन के अंदर में प्रॉब्लम है ईयरफोन पे, तो इस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों बाई एनी चांस अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो हार्डवेयर का इशू भी हो सकते हैं, ठीक है। हार्डवेयर का इशू हो सकते हैं, कैसे आपके पीसी में जो प्लग्स है वो ख़राब हो गया होगा तो उसके वजह से ईयरफोन काम नहीं कर रहे। तो आपको किसी टेक्नीशियन के पास जाके अपना जो पीसी है उसको चेक करवाना होगा और अपना प्लग को फिक्स करवाना होगा, तब जाके आपका ईयरफोन अच्छे से काम करेगा। आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.